हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय पर्यावरण अध्ययन के सप्ताह 26 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है पाठ बीस, बूंद बूंद से। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। प्रश्न एक है, बहुविकल्पीय प्रश्न। हमें पानी कहाँ से मिलता है? बच्चों, ऑप्शन है बारिश से, तालाब से या फिर दोनों से। तो आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, हमें दोनों से मिलता है। अब बच्चों नेक्स्ट है, हमें पानी बचाना चाहिए क्योंकि पानी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। ये सभी के लिए पर्याप्त पानी है या हर कोई पानी बचाने की बात करता है? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, क्योंकि पानी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट है, पानी बचाने के लिए निम्नलिखित में से क्या किया जाना चाहिए? तो बच्चों ऑप्शन है, नहाने के लिए शॉवर, फव्वारे का इस्तेमाल करें या फिर ब्रश से दांत साफ करते समय नल चालू रखें या विभिन्न घरेलू गतिविधियों में उपयोग किए गए पानी का पुनः उपयोग करें। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, हमें विभिन्न घरेलू गतिविधियों में उपयोग किए गए पानी का प्रयोग दोबारा करना चाहिए। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे पानी की आवश्यकता है? केवल पौधों को, केवल पशुओं को या फिर पौधों और पशुओं दोनों को? तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, पौधों और पशुओं दोनों को ही पानी की ज़रूरत है। अब बच्चों नेक्स्ट है, सही अथवा गलत कथन का चयन कीजिए। तो बच्चों फर्स्ट है, पानी का पुनः उपयोग किया जा सकता है, तो बच्चों सही है। नेक्स्ट है, भारत में कहीं भी पानी की कमी नहीं है, तो बच्चों गलत है। भारत में कुछ स्थान ऐसे हैं जहाँ पर पानी की बहुत कमी है, तो यहाँ पर गलत लिखेंगे। नेक्स्ट है, ब्रश करने के लिए उपयोग किए जाने वाले पानी का पौधों को पानी देने के लिए पुनः उपयोग किया जा सकता है, तो बच्चों हाँ बिल्कुल सही है। वर्षा जल संचयन बाढ़ के प्रभाव को बढ़ाता है, तो बच्चों ये गलत है। नेक्स्ट है, हमें पानी का उपयोग विवेकपूर्ण तरीके से करना चाहिए, तो बच्चों हाँ ये बिल्कुल सही है। अब है प्रश्न नंबर तीन, जिन गतिविधियों के लिए पानी की आवश्यकता होती है उन पर गोला लगाइए। तो बच्चों फर्स्ट है, घर की सफाई, पानी की ज़रूरत होती है, तो बच्चों हाँ ये सही है, गोला लगाएंगे। नेक्स्ट है, नहाने के लिए भी होती है। साइकिल चलाना, तो बच्चों गलत है, इस पर नहीं लगाएंगे। नृत्य करने में पानी की आवश्यकता होती है, तो नहीं बच्चों। दांतों को ब्रश करने में होती है पानी की ज़रूरत, तो इस पर बच्चों लगाएंगे आप सर्कल। भोजन पकाने में पानी की ज़रूरत होती है। नौका विहार में भी पानी की ज़रूरत होती है। गायन में तो बच्चों नहीं होती। पीने के लिए पानी की आवश्यकता होती है, तो बच्चों आप इन पर सर्कल करेंगे। अब है प्रश्न नंबर चार, रिक्त स्थान भरिए। हमें पानी की एक भी बर्बाद नहीं करनी चाहिए, क्या? बूंद, तो यहाँ पर बूंद लिखेंगे। पृथ्वी की सतह का लगभग तीन चौथाई भाग से ढका है, किससे ढका है? पानी से, तो यहाँ लिखेंगे पानी। परंतु यह पीने योग्य नहीं है। सभी के लिए पानी आवश्यक है, किसके लिए? जीवों और पौधों के लिए। नेक्स्ट है, पानी बचाने के कुछ तरीके सुझाइए। तो बच्चों हम पानी को कैसे बचा सकते हैं? तो आंसर है, नहाते समय फव्वारे की जगह बाल्टी में पानी लेकर नहाना चाहिए। गाड़ियों के धोने के लिए पाइप का प्रयोग ना करके बाल्टी का प्रयोग करना चाहिए। ब्रश करते समय नल को खुला नहीं रखना चाहिए। फल व सब्जियों को धोने के बाद पानी को पौधों में डालना चाहिए। वर्षा जल का संचयन करना चाहिए। पानी का आवश्यकता के अनुसार ही प्रयोग करना चाहिए और जहाँ तक संभव हो पानी का पुनः उपयोग करना चाहिए। अब बच्चों प्रश्न नंबर छः है, आप पानी का पुनः उपयोग कैसे कर सकते हैं? दो सरल तरीके बताइए। तो बच्चों आंसर है, फल व सब्जियों को धोकर पानी को पौधों में डालकर एवं कपड़ों को धोने के बाद पानी को शौचालय में डालकर हम पानी का पुनः उपयोग कर सकते हैं। अब बच्चों यहाँ प्रश्न नंबर सात है, भूमिगत टैंक या पानी की टंकी का चित्र बनाइए। तो बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरीके से पानी को जो वर्षा जल होता है उसे हम भूमिगत टैंक में इकट्ठा कर सकते हैं और उसका बाद में उपयोग कर सकते हैं। तो बच्चों आप इस तरीके से पानी की टंकी या भूमिगत टैंक का चित्र बनाएंगे। जीवन कौशल, भूकंप। भूकंप किसे कहते हैं? जिसे कंपन के रूप में भी जाना जाता है। पृथ्वी की सतह का हिलना, लुढ़कना और अचानक झटका आना होता है, क्या भूकंप होता है। आप देख सकते हैं ये भूकंप की तस्वीर है। भूकंप के द्वारा यहाँ पर हानि हुई है, घर गिर गए हैं और यहाँ पर ये क्या है, जान माल की हानि दिखाई गई है। प्रिय बच्चों, भूकंप एक कैसी आपदा है? प्राकृतिक आपदा है। इसके कारण जीवन और संपत्ति का भारी नुकसान होता है। जब ऐसा होता है तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। बिस्तर, मेज, डेस्क जैसे फर्नीचर के नीचे छिप जाइए और इसके निचले हिस्सों को इतना कसकर पकड़ लीजिए कि हिलते हुए ना खिसकें। अगर आपको कोई मजबूत चीज़ दिखाई नहीं दे रही है तो अपने सिर को किसी मजबूत वस्तु या मोटी किताब से ढककर अपने घुटनों पर बैठ जाएं। नेक्स्ट है, भूकंप के झटकों के समय में पंखों, खिड़कियों, अलमारी और भारी वस्तुओं से दूर रहें। शीशे गिरने और टूटने के चोट लगने का खतरा अधिक रहता है। लिफ्ट की जगह सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। उपरोक्त बातों को याद रखें और अपने माता-पिता के साथ इस विषय पर चर्चा करें। अब बच्चों यहाँ आपके लिए गतिविधि है, आपदा प्रबंधन हेल्पलाइन नंबर क्या है? तो कौन सा है? वन जीरो सेवन सेवन। ये बच्चों आपदा प्रबंधन हेल्पलाइन नंबर है। अब प्रश्न नंबर दो है, निम्न दी गई गतिविधि की वीडियो बनाकर अपने कक्षा अध्यापक के साथ साझा कीजिए। इस तरीके से बच्चे झुकेंगे, ढको और किस तरीके से आपको ढकना है अपने सिर को और पकड़ो, और कैसे आपको मेज को या फिर कोई भी जो चीज़ है जिसे आप मजबूती से पकड़ेंगे। तो इस तरीके से इन गतिविधियों को करते हुए आप वीडियो बनाकर अपने टीचर के साथ शेयर करेंगे। अब बच्चे यहाँ प्रश्न नंबर तीन है, नियमित अंतराल पर आपके विद्यालयों में भूकंप से संबंधित मॉक ड्रिल का अभ्यास किया जाता है। अपने माता-पिता और शिक्षकों के साथ इसके उद्देश्य और लाभों के विषय में चर्चा करें। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है, मॉक ड्रिल का उद्देश्य भूकंप के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाना है, आपदा के समय बचाव व राहत कार्यों के लिए उपलब्धता तथा तैयारियों के संबंध में समीक्षा करना है। और मॉक ड्रिल के क्या लाभ हैं? जान माल का नुकसान कम होता है तथा भूकंप के समय लोग घबराते नहीं हैं।
संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जितना बड़ा संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। खाने पीने में आज आप क्या लेंगे? गुड़, तिल, मूंगफली तथा टमाटर सूप को आहार में शामिल करेंगे। गतिविधि अपने घर आंगन में लगाए गए पौधों के गमलों को व्यवस्थित करेंगे। खेल में आज आप क्या खेलेंगे? लूडो का खेल खेलेंगे। विशेष में आज क्या है? कोरोना तथा अन्य किसी भी बीमारी से बचने के लिए चेहरे पर मास्क लगाएं, शारीरिक दूरी का पालन करें तथा हाथों को सैनिटाइज करें और बार बार धोएं। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.